छोटे सरकार अनंत सिंह के विधायकी जाने के बाद सबसे बड़ा सवाल यह है कि आखिर मोकामा का राजनीतिक विरासत किसको मिलेगा। वो अनंत सिंह जो पांच बार से मोकामा से चुनाव जीत रहे थे, अब वो विधायक नहीं रहे और बिहार विधानसभा से ये अधिसूचना जारी कर दी गई है कि मोकामा सिंह को विधायक से हटाया जाता है। और इसके बाद जो सबसे बड़ा सवाल आता है वो ये है कि आखिर मोकामा का राजनीतिक विरासत किसको मिलेगा। अगर वहां उपचुनाव होता है तो RJD वहां से किसको टिकट देती है? अगर वहां चुनाव होता है तो क्या अनंत सिंह का बोलबाला रहेगा? क्या अनंत सिंह के कहने पर ही किसी को टिकट दी जाएगी या फिर अनंत सिंह के राजनीतिक करियर का अंत हो गया? और इसी सवाल का जवाब हम आपको इस वीडियो में देंगे। अब नमस्कार, मेरा नाम prashant rai है, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। RJD के एक प्रवक्ता ने कहा है कि अनंत सिंह का क्षेत्र है मोकामा और अनंत सिंह जिसको चाहेंगे उसको वहां से टिकट मिलेगा। मतलब ये कि अनंत सिंह ही तय करेंगे कि मोकामा का उपचुनाव कौन लड़ेगा। और कयास ये लगाए जा रहे हैं कि अनंत सिंह अपनी पत्नी नीलम देवी को चुनाव लड़वा सकते हैं। नीलम देवी वो नीलम देवी जो 2019 के लोकसभा चुनाव में मुंगेर से लोकसभा चुनाव लड़ी थी, लेकिन जदयू के लल्लन सिंह से चुनाव हार गई थी। वो नीलम देवी जो अनंत सिंह की अर्धांगिनी है और ये कहा जा रहा है कि अनंत सिंह अब विधायक बनाएंगे अपनी पत्नी को और सत्ता अपने पास ही रखेंगे। अनंत सिंह को जब 10 साल की सजा सुना दी गई 21 तारीख को, तब से ही आ उनका विधायकी रद्द हो गया। जब अधिसूचना कल जारी हुई तो मालूम पड़ा कि अब वहां पर उपचुनाव हो सकता है। और उसके बाद सबसे बड़ा सवाल ये उठ रहा था कि क्या RJD अनंत सिंह का बात मानेगी? क्या अनंत सिंह ही मोकामा के किंग रहेंगे? क्या अनंत सिंह को इस बात का मौका मिलेगा कि वो चुने कि मोकामा से या चुनाव कौन लड़ता है? और RJD ने अब इस बात को बहुत साफ साफ कह दिया है कि अनंत सिंह जिसको बताएंगे उसको टिकट मिलेगा। मतलब ये कि मोकामा क्षेत्र राजद ने अनंत सिंह को सौंप दिया है। अब ये अनंत सिंह का डिसीजन है कि कौन मोकामा से विधायक बनता है। ये डिसीजन वाली बात हम इसीलिए कह रहे हैं, दो बार वो निर्दलीय चुनाव जीते हैं, दो बार जीते हैं जदयू के टिकट पर और एक बार जीते हैं राजद के टिकट पर। पांच बार जो आदमी एक विधानसभा चुनाव एक क्षेत्र से जीत चुका है, इसका मतलब ये होता है कि उस आदमी का उस क्षेत्र में बोलबाला है। वैसे भी अनंत सिंह को लोग छोटे सरकार कहते हैं और RJD से उनकी नई नई दोस्ती हुई है। इसी को लेकर लगातार ये कयास लगाए जा रहे थे कि अब जब विधानसभा ने अधिसूचना जारी कर दी, अनंत सिंह विधायक नहीं रहे, तो मोकामा में अगर उपचुनाव होता है तो किसको टिकट मिलेगा? क्या अनंत सिंह की उसमें कोई भूमिका रहेगी? क्या अनंत सिंह ही तय करेंगे कि कौन विधायक बनेगा? और RJD के प्रवक्ता साहब ने यह साफ कर दिया है कि अनंत सिंह ही चुनेंगे कि मोकामा का अगला विधायक कौन होगा, वो जिसको कहेंगे उसी को टिकट दिया जाएगा। और अनंत सिंह को भले ही सजा हो गई है, 10 साल की सजा उनको सुनाई गई थी हैंड ग्रेनेड और ए के सैंतालीस वाले मामले में, और 21 तारीख को एक और सजा सुनाई जाएगी जो उनके 2015 में पटना के आवास पर सर्च अभियान चलाया गया था, जहां से ईशान राइफल का मैगजीन और बुलेट प्रूफ जैकेट मिला था, उसमें भी। लेकिन इसके बावजूद RJD Anant Singh के साथ लॉयल है और RJD ने कहा है कि अनंत सिंह जिसको कहेंगे उसको ही टिकट दिया जाएगा। बहरहाल बिहार का ये इतिहास रहा है कि जब लोगों को कुछ होता है या फिर सजा वगैरह होती है तो वो लोग अपने घर वालों को पद दे देते हैं या फिर उनको नेता बना देते हैं। और इसका सबसे बड़ा उदाहरण लालू यादव जी हैं। जब वो जेल जा रहे थे तो अपनी पत्नी को कहा जाता है कि किचन से उठाकर राबड़ी देवी ने राबड़ी देवी को लालू यादव ने मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठा दिया था। इसके अलावा आपको हजारों ऐसे उदाहरण मिल जाएंगे कि जब बाप चुनाव नहीं लड़ता है तो बेटा को लड़वाता है, अपनी पत्नी को लड़वाता है, या फिर कोई अगर परिवार का होता है उसको लड़वा दिया जाता है। तो कहा यह जा रहा है कि अनंत सिंह अपनी पत्नी को चुनाव लड़वाएंगे और RJD इसमें बाधा नहीं बनेगी, बल्कि RJD छोटी सरकार के साथ रहेगी और जो छोटी सरकार कहेंगे RJD Mokama में वही करेगी। बहरहाल उपचुनाव की घोषणा कब होती है, कौन चुनाव लड़ता है, इस पर जैसे ही अपडेट आएगी आपको हम बताएंगे। आप Janta Junction देखते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।